हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल और साथ ही बाकी जो कमोडिटीज़ हैं और साथ ही जो यहाँ पर करेंसी पेयर्स हैं उन सब में क्या डाटा आने वाला है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि सेवन्थ अक्टूबर 2024 को यानी कि मंडे को कौन सा डाटा यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला डाटा हमें देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमें साढ़े दस बजे, और जो साढ़े दस बजे यहाँ पर डाटा आ रहा है वो है यूएसडी जेपीवाई का। इसके ऊपर इम्पैक्ट डालेगा क्योंकि जापान का डाटा है ये, और जापान का यहाँ पर लीडिंग इंडेक्स का डाटा आ रहा है। और जो लीडिंग इंडेक्स है दोस्तों पिछली बार वो 109.3 था और इस बार ये 107.4 होने की उम्मीद है, यानी कि घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है तो डॉलर इंडेक्स यहाँ पर जो है यूएसडी जो है वो मेजर है, तो यहाँ पर अपोजिट इम्पैक्ट पड़ता है। मैंने आपको बताया था कि अगर किसी करेंसी पेयर में यूएसडी मेजर होता है तो उसके ऊपर इम्पैक्ट उल्टा पड़ता है। मीन्स अगर अच्छा डाटा आया है तो नीचे को जाएगा, अगर ख़राब डाटा आया है तो ऊपर की ओर को जाएगा। तो यहाँ पर अगर जैसा कि ये फॉरकास्ट है, अगर ऐसा ही डाटा आता है तो फिर ये ऊपर की ओर को जाएगा क्योंकि ये नेगेटिव है। लेकिन अगर ये इससे ज़्यादा आता है, 109 से ज़्यादा आता है, तो फिर ये नीचे की ओर को मूव करेगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है 11:30 AM पर, और 11:30 AM पर जो है दो डाटा आ रहे हैं। एक GBP USD के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा मेनली और एक EURUSD के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा। हालांकि जो ये दोनों हैं GBP USD और EURUSD, ये दोनों एक साथ ही मूव होते हैं, एक एक डायरेक्शन को ही मूव होते हैं। तो एक के ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ेगा दूसरे के ऊपर भी वैसा ही इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन दो अलग-अलग डाटा आ रहे हैं। एक इंग्लैंड का डाटा है जो कि यहाँ पर है हाउस प्राइस इंडेक्स का, और ये जो डाटा है वो पिछली बार 4.3 था, इस बार जो फॉरकास्ट है वो नहीं, नहीं दिया गया। लेकिन अगर ये इससे ज़्यादा आता है तो जीबीपी ऊपर की ओर को जाएगा, जीबीपी यूएसडी, और अगर इससे कम आता है तो जीबीपी यूएसडी नीचे की ओर को जाएगा। और साथ ही जो EURUSD में डाटा आ रहा है वो है जर्मनी का डाटा। तो यहाँ पर जर्मन, जर्मन फैक्ट्री ऑर्डर्स का डाटा आ रहा है, और जर्मन फैक्ट्री ऑर्डर्स जो हैं वो 2.9 पिछली बार थे, इस बार इसका भी फॉरकास्ट नहीं दिया हुआ, लेकिन अगर इससे ज़्यादा आता है तो EURUSD ऊपर की ओर को जाएगा, नहीं तो नीचे की ओर को जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर साढ़े ग्यारह बजे दोनों एक साथ डाटा आ रहे हैं, तो आपने ये देखना होगा यहाँ पर आपको कि दोनों डाटा एक जैसे आएँ। अगर ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ा हुआ आए, अगर ये घट रहा है तो ये भी घटा हुआ आए, तभी यहाँ पर दोनों में ही अच्छा एक डायरेक्शन को मूव आएगा। लेकिन अगर ये दोनों ही जो है अपोजिट आते हैं, ये ज़्यादा आता है, ये कम आता है, ये कम आता है, ये ज़्यादा आता है, तो फिर उस केस में यहाँ पर अच्छा मूव हमें देखने को नहीं मिल पाएगा। तो आप इन दोनों डाटा के ऊपर नज़र रखिए। अगर एक तरफ को ही ये बताते हैं डाटा, या तो नीचे की तरफ को या ऊपर की तरफ को, तभी हमें यहाँ पर अच्छा मूव देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आएगा वो यहाँ पर जो है वो 2:30 पीएम पर आना है। और इसको बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि जितना भी डाटा आता है, जितने भी करेंसी पेयर्स हैं, उसकी आप ट्रेडिंग जो आपने करनी है वो करनी है आपने एक्सनेस पर। दोस्तों एक्सनेस जो है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है, सबसे भरोसेमंद ऐप है दुनिया की, और सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स आपको इसी में ही देखने को मिलेगी। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप एक्सनेस का यूज़ कीजिए। और मेरे दिए हुए लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके लिए एक और फ़ायदा है कि आप XAUUSD में जब भी ट्रेड करेंगे तो आपको 11% लेस स्प्रेड चार्ज लगेगा। जैसे आप यहाँ पर ब्रोकरेज पे करते हैं वैसे ही स्प्रेड पे होता है फॉरेक्स में, तो आपको वहाँ पर 11% लेस चार्जेस लगेंगे। तो आप, आपको मेरा जो दिया हुआ लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर आपको मिलेगा। उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोस बना रखे हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है और कैसे विड्रॉ करनी है, तो आप उन वीडियोज़ को भी देखिए। और दोस्तों मैं आपको खासियत बताऊँ तो एक्सनेस जो है वो दुनिया का फर्स्ट नंबर वन प्लेटफॉर्म तो है ही। ट्रेडिंग व्यू जैसा प्लेटफॉर्म इनके पास है जो कि जिसमें सारे इंडिकेटर्स आपके जैसे ट्रेडिंग व्यू के इंडिकेटर्स हैं वो सारे वहाँ पर लगते हैं। साथ ही यहाँ पर जो एक्सनेस का ये जो प्लेटफॉर्म है इस पे जब आप विड्रॉल की रिक्वेस्ट डालते हैं तो विद इन वन और टू आवर्स के अंदर अंदर ही आपके बैंक अकाउंट में इंडियन करेंसी में पैसा भी आ जाता है। और साथ ही दोस्तों कस्टमर केयर सपोर्ट भी 24/7, आप कभी भी बात कीजिए लाइव चैट के थ्रू तो ये आपको रिस्पॉन्स देते हैं और आपको जो है तुरंत सॉल्यूशन भी देते हैं। तो जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए दोस्तों। 24 घंटे में से 23 घंटे यहाँ ट्रेडिंग होती रहती है, आप किसी भी टाइम ट्रेडिंग कीजिए। रात को सिर्फ ढाई से साढ़े तीन एक घंटे तक बंद होता है, उसके अलावा सारा टाइम चला रहता है। तो जल्दी से अकाउंट ओपन कर लीजिए। और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं 2:30 पर कौन सा डाटा आना है, तो इसका इम्पैक्ट भी EURUSD के ऊपर ही पड़ेगा। और जो ये डाटा आ रहा है वो यहाँ पर यहाँ पर यूरोप का, यहाँ पर रिटेल सेल्स का ये डाटा आ रहा है। और रिटेल सेल्स जो है वो यहाँ पर 0.1 पिछली बार थी और इस बार ये 0.2 होने की उम्मीद है, बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ती है तो ऊपर ही जाएगा, अगर ये 0.1 से कम आती है तो ये नीचे की ओर को जाएगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है 7:30 पीएम पर और यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा है ये। और यूनाइटेड स्टेट्स का यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट ट्रेंड इंडेक्स का डाटा आ रहा है। और ये जो यहाँ पर पिछली बार डाटा था वो 109.4 था और इस बार जो है फॉरकास्ट तो नहीं दिया हुआ, लेकिन अगर इससे ज़्यादा आता है तो फिर यहाँ पर डॉलर इंडेक्स जो है वो पॉजिटिव साइड को जाएगा। और जबकि EURUSD हमेशा जो है डॉलर इंडेक्स के डाउन साइड को ही जाता है, मीन्स अपोजिट साइड को ही जाता है। अगर ये ऊपर को जाएगा तो ये नीचे को जाएगा, अगर ये डाटा कम आता है तो ये डॉलर इंडेक्स नीचे को जाएगा और EURUSD ऊपर की ओर को मूव करेगा। तो दोस्तों ये है डाटा जो कि आना है मंडे को, और I hope आपको ये वीडियोस भी पसंद आ रही है। और दोस्तों एक और चीज़, जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए।
जो इसका लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक्सनेस के लिंक के जस्ट नीचे आपको उसका लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर पाएंगे। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और वहाँ पर आपको जो है हम जितना भी ये डाटा आता है उसका अपडेशन भी देते हैं। साथ ही ये भी बताते हैं कि आपको उसमें पॉजिटिव मूव रहेगा, नेगेटिव मूव रहेगा, कैसा मूव रहेगा। तो जल्दी से अपना हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.